Hello and welcome to my YouTube channel. उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे। हमने मैथमेटिक्स का लेक्चर सीरीज शुरू की थी, जिसमें हमने परसेंटेज चैप्टर का लेक्चर सीरीज शुरू किया था। उसमें से हमने लेक्चर नंबर थ्री में कुछ टेक्निकल फॉल्ट की वजह से वहां पर आपके पास क्वेश्चन नंबर जो लास्ट का क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर एट, उसमें थोड़ा सा ऑडियो की दिक्कत आई थी। उस क्वेश्चन को मैं दोबारा यहां पर रिपीट कर रहा हूं। क्वेश्चन है, by reducing the selling price of an item by twenty percent its sale increase by eighty percent, accordingly how much his total sales actually affected. यहां पर क्वेश्चन में दो तरह के परसेंटेज चेंज आ रहा है, एक में रिड्यूस हो रहा है, एक में इंक्रीज हो रहा है। तो मैंने आपको परसेंटेज चेंज का एक फार्मूला बताया था, A plus B plus A B divided by hundred. यहां पर रिड्यूस हो रहा है कितना, ट्वेंटी परसेंट, तो ए माइनस में आएगा और बी कितना है, बी इंक्रीज हो रहा है, कितना इंक्रीज हो रहा है, it is eighty percent increasing. And, uh, A की वैल्यू यहां पर कितनी है, ए की वैल्यू माइनस ट्वेंटी और बी की वैल्यू आपके पास कितनी है, एटी, और डिवाइड में क्या लिखेंगे, हंड्रेड लिखेंगे। यहां से ये जीरो, ये दो जीरो खत्म, एटी में से ट्वेंटी गया, बाकी कितना बचा, सिक्सटी बचा। और आपके पास क्या है, एट टू जर कितना आएगा यहां पर, plus minus, minus eight to जर कितना आएगा, सिक्सटीन। आपके पास सिक्सटी में से सिक्सटीन गया, बाकी कितना बचा, फोर्टी फोर परसेंट आपका आंसर होगा। क्वेश्चन दोबारा बता रहा हूं मैं, By reducing the selling price of an item by twenty percent, its sale increased by eighty percent. Accordingly, how much his total sales actually affected? Question में परसेंटेज चेंज बता रहा है। पहले में आपके पास रिड्यूस हो रहा है ट्वेंटी परसेंट, सेल जो है इंक्रीज हो रहा है एटी परसेंट। इसका मतलब यहां पर भी आपके पास परसेंटेज चेंज का कुछ फार्मूला लगेगा। परसेंटेज चेंज का फार्मूला है A plus B plus A into B divide by hundred. A की वैल्यू रिड्यूस हो रही है तो माइनस में लिखा आपने, बी की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो प्लस में लिखा आपने, प्लस एटी। बाकी यहां पर देखिए एटी में से ट्वेंटी निकालेंगे सिक्सटी होगा, ये जीरो, ये दो जीरो और ये दो जीरो खत्म, एट टू जर कितना हुआ सिक्सटीन, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस सिक्सटी में से सिक्सटीन निकालोगे तो फोर्टी फोर होगा। अब इस लेक्चर में मैंने आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन JKSSB में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं वो क्वेश्चन कुछ कराए हैं। पहला क्वेश्चन जो है वो जूनियर असिस्टेंट 2022 में आया हुआ है और दूसरा क्वेश्चन भी आपका जूनियर असिस्टेंट 2022 में आया हुआ है। तो इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व, इन दोनों क्वेश्चन को मैं आपको दिखाऊंगा कैसे सॉल्व किया जाता है और बहुत कम टाइम में आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो।
The price of a door frame has increased from rupees ten, uh, one thousand forty to rupees eleven hundred ninety six. एक डोर फ्रेम है, उसका प्राइस पहले कितना था? वन थाउजेंड फोर्टी रुपीज, उसके बाद उसका इंक्रीज होके eleven hundred ninety six rupees increase हो गया। बताओ जी परसेंटेज इंक्रीज क्या हुआ? परसेंटेज इंक्रीज निकालने के लिए बहुत आसान तरीका है। आप क्या करिए, वन जीरो फोर जीरो आपके पास पहले पर आ, पहले आपके पास था, उसके बाद क्या लिखा आपने वन वन नाइन सिक्स लिखा। अच्छा, इन दोनों का डिफरेंस अगर देखा जाए तो इन दोनों का डिफरेंस आपके पास कितना है 156। अगर देख लो तो यहाँ पर 156 का डिफरेंस है। किसमें इंक्रीज हुआ है तो 1040 में इंक्रीज हुआ, तो आप लिखेंगे 156 डिवाइडेड बाय 1040। तो यहाँ पर जब आप डिवाइड करोगे तो ये आपके पास टू से टू सेवेंटी एट जर और ये कितना होगा, ये आ, ये होगा फाइव ट्वेंटी जर। आपके पास कितना आया seventy eight divided by five twenty. इसी तरीके से इसको करिएगा तो ये बनेगा थर्टी नाइन टू जर होता है सेवेंटी एट। इसको करेंगे तो ये कितना बनेगा आपका, आ, ये बन जाएगा आपका टू हंड्रेड एंड कितना बनेगा two hundred and sixty, two hundred and sixty. आपके पास कितना बनेगा thirty nine divided by two sixty. अब आप क्या करिएगा, इसको थ्री के साथ मल्टीप्लाई करिए। थ्री थर्टीन जर कितना होता है, थर्टीन थ्री जर कितना होता है और थर्टीन टू जर कितना होता है, आपके पास क्या आया थ्री अपान ट्वेंटी। अब इस थ्री अपान ट्वेंटी को मैंने लेक्चर नंबर वन में आपको बताया था कि इस फ्रैक्शनल वैल्यू को आपने चेंज अगर करना है तो आपके पास ये जो डिनोमिनेटर है इसको आपने हंड्रेड करना होगा। आपको हंड्रेड कैसे करना है, थ्री अपान ट्वेंटी दिया है तो आप क्या करिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए फाइव के साथ नीचे भी, फाइव के साथ नीचे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए और फाइव के साथ ऊपर भी मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो आपके पास क्या बनेगा, ये फिफ्टीन बनेगा और ये ट्वेंटी फाइव जर कितना होगा आपके पास हंड्रेड होगा। तो मैंने कहा था जब भी आपके पास कोई भी चीज परसेंटेज में अगर देखनी है तो वो हंड्रेड में से होती है। तो हंड्रेड में से कितना आया फिफ्टीन मार्क्स, मान लीजिए पंद्रह रुपए जो है वो इंक्रीज हुआ, तो इसका मतलब यहां पर कितना आया फिफ्टीन परसेंट का यहां पर इंक्रीज हुआ। दोबारा बता रहा हूं कैसे करना था इस क्वेश्चन को। Price of a door frame has increase from एक हजार चालीस रुपए से लेके ग्यारह हजार ग्यारह सौ छियानवे रुपए जो है आपका इंक्रीज हुआ है। बताओ जी परसेंटेज इंक्रीज कितना हुआ। तो इन दोनों का डिफरेंस आपने पहले निकालना है, उसको डिवाइड कर देना है किसके साथ, आपके पास जितनी वैल्यू ऑलरेडी दी थी। तो फिर आपने क्या किया, टू के साथ डिवाइड किया तो सेवेंटी एट, टू के साथ डिवाइड किया तो फाइव टू जीरो, फिर टू के साथ डिवाइड किया थर्टी नाइन, फिर टू के साथ डिवाइड किया टू सिक्सटी, फिर थ्री थर्टीन थ्री जर होता है थर्टी नाइन, यहाँ पर थर्टीन टू जर होता है ट्वेंटी सिक्स, ऑलरेडी जीरो था वो जीरो लिख लिया। आपके पास फ्रैक्शनल वैल्यू आई थ्री अपान ट्वेंटी। इस थ्री अपान ट्वेंटी को मैंने परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करना है, तो परसेंटेज में अगर ये चीज आपको समझ नहीं आ रही है तो आप परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करेंगे। आपके पास थ्री अपान ट्वेंटी है ना, इस थ्री अपान ट्वेंटी को आप क्या करिएगा, इस थ्री अपान ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करिए हंड्रेड के साथ, क्योंकि आपने जब फ्रैक्शन को कन्वर्ट करना होता था किसमें, परसेंटेज में, तो आप मल्टीप्लाई कर देते थे हंड्रेड के साथ। ये जीरो, ये जीरो खत्म, टू वन जर टू, टू फाइव जर कितना हुआ टेन, फाइव थ्री जर कितना आया फिर से फिफ्टीन परसेंट आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, a mobile is brought for rupees forty two thousand, forty two hundred and sold at rupees forty, four thousand six hundred twenty. Find the gain percent. ये भी आपका क्वेश्चन आया है जूनियर असिस्टेंट 2022 में, ये JKSSB में आने वाले क्वेश्चन है। एक आपके पास मोबाइल था, वो 4200 का आपको मिला, लेकिन आपने भेजा कितने में, आपने भेजा 4620 रुपीस में। बताओ जी परसेंटेज गेन कितना आया। देखिए आपके पास ऑलरेडी कितना था, आया कितने का, अ, 4200 का, भेजा कितने का, 4620 का। इनके बीच का डिफरेंस जरा देख लीजिए कितना है, it is 420। मतलब आपने कमाया कितना, 420 रुपीज। इस मोबाइल के ऊपर आपने कमाया कितना, 420 रुपीज। किसमें, किस पे कमाया, आपके पास ऑलरेडी जो वैल्यू थी वो कितनी है, 4200। आपके पास ये जीरो, ये जीरो खत्म, 42 यहां पर, 42 यहां पर, तो यहां पर कितना बचेगा, 10 बचेगा। आपके पास वन अपान टेन बना। इसको परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करेंगे सर, 100 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये जीरो, ये जीरो खत्म, टेन वन जर आपके पास क्या आएगा, 10% आपका आंसर आएगा। दोबारा बता रहा हूं, एक मोबाइल है आपने 4200 में खरीदा, उसको बेचा कितने में, 4620 रुपीस में। बताओ जी गेन परसेंट कितना हुआ, आपने 4200 में लिया था और भेजा कितना, 4620 रुपीस में। इनके बीच का डिफरेंस आपके पास 420 आता है। किस पे आया ये, आपने भेजा, ये लाया कितने का था, 4200 का। तो ये 42 वन जर 42, यहां पर जीरो ऑलरेडी है, तो ये कितना बना वन अपॉन टेन। अब इस वन अपॉन टेन को मैंने कन्वर्ट करना है परसेंटेज में, ये जीरो, ये जीरो खत्म, आपके पास टेन वन जर क्या होगा, 10% आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। क्वेश्चन है what will be 160% of a number whose 200% is 140।
ये क्वेश्चन जो है वो JKPSI 2022 में आया हुआ है और ये क्वेश्चन जब सीबीटी एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन एक शिफ्ट में पूछा जा चुका है। What will be 160% of a number whose 200% is 140। पहले मुझे 200% किसी नंबर का निकालना पड़ेगा जिसको कितने के बराबर दिया है, 140 के बराबर। मुझे वो नंबर पहले फाइंड करना पड़ेगा। तो मान लीजिए वो नंबर जो है वो x, कोई भी नंबर जो है वो x है, तो आप उस x का 200% कितना होगा, 200% ऑफ x is equal to कितना है, 140। इसका मतलब यहां पर क्या करेंगे, 200 और परसेंट का मतलब क्या हुआ, divide by 100 multiplied by x is equal to 140। यहां से ये जीरो ये जीरो खत्म, ये 2 मल्टीप्लाई में इस साइड जाएगा तो डिवाइड x होगा 140 डिवाइडेड बाय आपके पास 2, तो x की वैल्यू आपके पास कितनी आई, 70। अब मुझे एक चीज बताइए, ये 200% ऑफ x दिया था, मैंने कितना निकालना है, 160%। इसका 160% कैसे निकालेंगे, 160% देयरफॉर 160% ऑफ 70 निकालना है। तो 160% ऑफ 70 का मतलब 160 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय क्या आएगा, 70 आएगा। तो ये जीरो ये जीरो खत्म, ये जीरो ये जीरो खत्म, आपके पास क्या बनेगा, सेवन सिक्स जर हुआ 42, बाकी बचा 4, सेवन वन जर सेवन, सेवन और 4 कितना हुआ 11, 112 इसका आंसर था। बहुत आसान था ये, JKPSI में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन है what will be the what will be 160% of a number whose 200% is 140। 200% मान लीजिए कोई नंबर है आपके पास, उसका 200% कितना है, 140 के बराबर। तो 200% ऑफ that number, उस that number को हमने x लिया है, 200% ऑफ that number is क्या है, 140 के बराबर। तो 200% का आया डिवाइड बाय 100, ये जीरो ये जीरो खत्म, 2 मल्टीप्लाई में था इस साइड जाएगा तो डिवाइड होगा, x is equal to 140 divide by 2, यहां से x की वैल्यू कितनी आएगी, 70। इसी तरीके से आपके पास 160% इस 70 का मैंने निकालना है, तो 160% ऑफ 70 कितना आएगा, 160 डिवाइड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय 70, ये जीरो ये जीरो खत्म, ये जीरो ये जीरो खत्म, सेवन सिक्स हुआ 42, बाकी बचा 4, सेवन वन जर सेवन और 4 कितना हुआ 11, आपका answer. Question number 4, if two numbers are respectively 20% and 50% of a third number, मुझे इधर भी थर्ड नंबर मालूम नहीं है, थर्ड नंबर में x फिर से एज्यूम कर लेता हूं। क्वेश्चन बता रहा है कि थर्ड नंबर का 20% आपके पास क्या है, एक नंबर 20% है और दूसरा नंबर क्या है, 50% है। तो मैं x का 20% अगर निकालूंगा, 20% ऑफ x कितना आएगा, it is 20 divided by 100 multiplied by x। ये फर्स्ट नंबर आया।
सेकंड नंबर क्या दिया है? सेकंड नंबर दिया है, सेकंड नंबर आपके पास क्या दिया है, it is fifty percent of X. तो हम लिखेंगे 50 divided by 100 into X. Question बता रहा है, ये भी क्वेश्चन आपका JKPSI 2022 CBT exam में आया हुआ है, एक शिफ्ट में ये, ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा वहां पर। तो यहां पर क्वेश्चन बता रहा है what is the percentage of the first number to the second. First number आपके पास ये है, सेकंड नंबर ये है, तो इनकी परसेंटेज निकालेंगे। तो पहले मुझे इसको और इसको डिवाइड करना पड़ेगा, ये बनेगा 20 डिवाइड बाय 100 इंटू एक्स और divided by 50 divide by 100 into x. ये 100, ये 100 खत्म, ये x, ये x खत्म, आपके पास बचा 20 डिवाइड बाय 50। ये 0, ये 0 फिर से खत्म, आपके पास क्या बचा टू अपान फाइव। अब मुझे एक चीज मालूम है कि 2 इंटू इसको मैं वन अपान फाइव लिख सकता हूं। सर वन अपान फाइव की वैल्यू आपको मालूम है कितनी होती है, वन अपान फाइव की वैल्यू it is 20%। तो यहां पर आप क्या लिखेंगे टू इंटू ट्वेंटी, यहां पर आएगा टू टू जर फोर, तो आपका 40% इस सवाल का आंसर था। दोबारा बता रहा हूं, क्वेश्चन है कि आपके पास एक नंबर है जो 20% ऑफ थर्ड नंबर है और दूसरा नंबर जो है वो 50% ऑफ थर्ड नंबर है। बताओ जी percentage of first to the second क्या होगा। तो 20% ऑफ थर्ड नंबर मान लीजिए एक्स है, तो 20% ऑफ फर्स्ट नंबर क्या आ जाएगा, 20% ऑफ थर्ड नंबर, तो 20 divide by 100 multiplied by x. इसी तरीके से सेकंड नंबर अगर देखा जाए तो it is 50% of the third number, third number is your x, तो यहां पर बनेगा 50 divide by 100 multiplied by x. Question बता रहा है what is the percentage of the first number to the second number. First number आपके पास ये था, सेकंड नंबर आपके पास ये था, इन दोनों का रेशियो ले लो तो क्या बन जाएगा, ये x, ये x खत्म, ये 100, ये 100 खत्म, यहां पर बचा 20 डिवाइड बाय 50, 20 डिवाइड बाय 50 आपने लिखा, ये 0, ये 0 खत्म, टू अपान फाइव आपने लिखा। इसकी परसेंटेज वैल्यू निकालने के लिए हमने क्या किया, टू इंटू वन अपान फाइव लिखा। वन अपान फाइव की वैल्यू मुझे पता है 20 के बराबर होती है, टू इंटू ट्वेंटी करेंगे तो 40% आपका आंसर होगा। आपके पास अगला क्वेश्चन जो है ये भी जूनियर असिस्टेंट 2022 में आया हुआ है और क्वेश्चन नंबर 6 भी आपका जूनियर असिस्टेंट 2022 में आपके शिफ्ट में आपको देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन है if 15% of 40% of 25% of a number is 189 then what is the number. आसान सा क्वेश्चन। देखिए 15% का मतलब क्या हुआ, डिवाइड बाय 100, और 40% का मतलब डिवाइड बाय हंड्रेड, 25% का मतलब डिवाइड बाय 100, और बीच में ऑफ है, बीच में ऑफ है, बीच में ऑफ है, आपने मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर भी मल्टीप्लाई, ए नंबर, उस नंबर को आप मान लीजिए x है और वो कितना है 189 के बराबर। ये आप उड़ाएंगे तो ये बनेगा, अ, थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन और ये, अ, ट्वेंटी फाइव ज़र होता है आपके पास कितना, इज 100। ये जीरो, ये जीरो खत्म, ये 2 और ये 5, ये ट्वेंटी फाइव वन ज़र और ये 4। आपके पास बचा क्या, थ्री अपान ट्वेंटी यहाँ पर, यहाँ पर बचा टू अपान फाइव, यहाँ पर बचा आपके पास one upon four multiplied by x is equal to one eighty nine. ये जो ऊपर मल्टीप्लाई में है इनको यहाँ पर क्या लेंगे हम, डिवाइड में लेंगे, और ये जो डिवाइड में है इनको यहाँ पर हम क्या लेंगे, मल्टीप्लाई में लेंगे। तो आपके पास क्या बन जाएगा, ये, ये बन जाएगा आपके पास x is equal to one eighty nine. ये डिवाइड में है आपके पास, तो multiplied by 20 multiplied by 5 multiplied by 4, और डिवाइड में क्या लिखेंगे, यहाँ पर 3 मल्टीप्लाइड बाई 2, तो 3 मल्टीप्लाइड बाई 2। तो यहां से आप क्या करोगे, थ्री वन जर थ्री, थ्री सिक्स जर एटीन और थ्री थ्री जर आपके पास 9 होगा, टू वन जर टू और टू टू जर फोर होगा, फाइव टू जर कितना हुआ टेन, टेन इंटू सिक्सटी थ्री करेंगे तो कितना बनेगा आपके पास, x is equal to six thirty multiplied by twenty. आ, ये जीरो, ये जीरो आप लास्ट में लिख लीजिए, टू थ्री जर कितना हुआ सिक्स, सिक्स टू, आ, सिक्स टू जर कितना हुआ ट्वेल्व। इतना आपके पास वो नंबर होगा 12,600 इसका आंसर था। दोबारा बता रहा हूं, आपने क्या करना है, 15%, 15% मतलब क्या हुआ, 15 डिवाइड बाई 100, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई, 40%, 40 डिवाइड बाई 100 मल्टीप्लाइड बाई या ऑफ की जगह मल्टीप्लाई, 25%, 25% का मतलब 25 डिवाइड बाई 100 और ऑफ की जगह फिर से मल्टीप्लाइड बाई, और ए नंबर है तो उसकी जगह एक्स, इज की जगह is equal to, equal to कितना लिखा 189। फिर आपने क्या किया, इसको 5 के साथ उड़ाया तो थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन, इसको 5 के साथ उड़ा-, उड़ाया तो ट्वेंटी फाइव ज़र कितना होता है 100। इसी तरीके से यहां पर किया और इसी तरीके से यहां पर, तो ये बना आपके पास three upon twenty multiplied by two, two upon five multiplied by one upon four multiplied by x is equal to one hundred eighty nine. ये जो डिवाइड में आपके पास नंबर थे इनको आपने यहाँ पर मल्टीप्लाई किया और ये जो मल्टीप्लाई में नंबर है इनको आपने डिवाइड किया। तो यहां पर आपने क्या किया, थ्री सिक्स ज़र एटीन और थ्री थ्री ज़र नाइन। यहां पर क्या हुआ, टू टू ज़र फोर और फाइव टू ज़र कितना होता है टेन, टेन इंटू सिक्सटी थ्री करेंगे तो सिक्स थर्टी, आपके पास मल्टीप्लाइड में ट्वेंटी है, ये जीरो ये जीरो दो जीरो आए, टू थ्री ज़र कितना हुआ सिक्स, टू सिक्स ज़र कितना हुआ ट्वेल्व। ये रहा आपका आंसर। इस क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आ, ये जूनियर असिस्टेंट 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है Jenny get successive discount of 10% and 20% on his food bill of rupees 4550, what is the amount paid by Jenny? Jenny जो है उसको उसने बिल, फूड का बिल देना है और उसका अमाउंट जो बना था वो 4550 बना था। उसको दो डिस्काउंट मिले, एक 10% का डिस्काउंट मिला, एक 20% का डिस्काउंट मिला। बताओ जी जेनी ने कितना पैसा जो है किस पे लगाया, आप आ, कितना पैसा जो है वो पे किया। अब देखिए सबसे पहले आपके जेनी ने कितना पे करना था, इतना, इसमें से 10% आप निकाल दीजिए तो 10% आएगा 455, क्योंकि 10% का एक जीरो, यहां पर ये जीरो ये जीरो खत्म हो जाएगा, 10% का इतना, ये आपके पास बन जाएगा 5, ये बन जाएगा आपके पास कितना, 14 में से 5 निकलेगा, बाकी कितना बनेगा 9। यहाँ पर आपके पास क्या बनेगा, यहाँ पर 4 में से 4 बाकी 0, और यहां पर आपके पास क्या बचेगा 4। अब इसमें से इसका भी कितना परसेंट, इसका 20% मल्टीप्लाई करेंगे 20 के साथ तो ये बन जाएगा आपके पास 20% कितना, टू फाइव जर हुआ 10, ये बनेगा 4095 मल्टीप्लाइड बाई 20, तो ये बन जाएगा आपके पास 0, टू फाइव जर टेन, बाकी बचा 1, टू नाइन जर एटीन, एक नाइनटीन, और यहाँ पर कितना बचेगा, टू जीरो जर जीरो और 1 कैरी जो हुआ था टू फोर जर एट, ये आया, और ये आया आपके पास कितना 81900। इसको डिवाइड करेंगे हम 100 के साथ, वाई हंड्रेड के साथ, क्योंकि परसेंटेज है ना, 20% की बात कर रहा है, तो परसेंटेज का डिवाइड बाय 100, ये जीरो ये जीरो खत्म, कितना बना 819। अब इतना कितने में से 4095 में से आपने माइनस करना है 819, माइनस करिएगा तो आपका आंसर आएगा 3276, 3276 आपका आंसर होगा। अगर इस तरीके से नहीं करना है, दूसरे एक तरीके से भी मैं आपको बताऊंगा। अगर इस तरीके से किसी को समझ आ गई तो दूसरे तरीके से भी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। यहां पर आपके पास क्या था, सक्सेसिव आपके पास डिस्काउंट है 10% एंड 20%, आपके पास वही वैल्यू आएगी A plus B plus A into B divide by 100। A की वैल्यू कितनी है, 10% डिस्काउंट है तो माइनस टेन, अच्छा बी की वैल्यू भी माइनस ट्वेंटी है तो ये बनेगा माइनस ट्वेंटी, अच्छा प्लस ए की वैल्यू माइनस टेन है, बी की वैल्यू माइनस ट्वेंटी है और डिवाइड बाई 100, ये दो जीरो ये दो जीरो खत्म, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, ये 2 आ जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये कितना बनेगा माइनस थर्टी और प्लस टू, थर्टी थर्टी में से टू गया, बाकी कितना बचेगा? माइनस ट्वेंटी एट। इसका मतलब आपके पास हंड्रेड था, हंड्रेड में से ट्वेंटी एट तो चला गया डिस्काउंट में, वो कितना बचेगा? आपके पास सेवेंटी टू परसेंट बचा। ये सेवेंटी टू परसेंट इसने टोटल कब दिया है, तो सेवेंटी टू परसेंट ऑफ टोटल अगर निकालना चाहूं, seventy two percent of four five five zero का निकालना चाहूं तो ये बनेगा seventy two divide by hundred multiplied by four five five zero. Two, ये फाइव के साथ डिवाइड करेंगे तो ये क्या बनेगा, अच्छा ये दो जीरो यहाँ पर कितना बनेगा हंड्रेड के साथ, ये जीरो ये जीरो खत्म, फाइव टू जर टेन, फाइव नाइन जर और फाइव वन जर। आपके पास क्या बचा, यहाँ पर बचा आपके पास ये टू थर्टी सिक्स जर, मल्टीप्लाई करिए। अब आपके पास thirty six multiplied by ninety one है, ये बनेगा थ्री टू सेवन सिक्स आपका आंसर। तो ये भी आपका आसान तरीका है जो सक्सेसिव डिस्काउंट का आपने क्वेश्चन किया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the cost of an article was rupees seventy five, the cost was first increase by twenty percent and later on it was reduce by twenty percent, the present cost of the article is. Question कह रहा है कि एक आर्टिकल है उसकी कॉस्ट जो है वो सेवेंटी फाइव रुपीज थी, आ, उसके बाद पहले उसको इंक्रीज किया गया ट्वेंटी परसेंट, उसके बाद डिक्रीज किया गया ट्वेंटी परसेंट। बताओ जी प्रेजेंट कॉस्ट क्या थी। देखिए यहां पर भी आपके पास जितना इंक्रीज पहले हो रहा हो उतना ही डिक्रीज हो रहा है। तो आपके पास एक फार्मूला था A plus B plus A into B divide by divide by hundred, ये वाला फार्मूला था। तो यहां पर आपने ज-, मैंने आपको क्वेश्चन, मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि जहां पर आपके पास इंक्रीज भी उसी परसेंट से हो रहा है और डिक्रीज भी उसी परसेंट से हो रहा है, तो वहां पर आपने ये वाला फार्मूला यूज करना है, ए प्लस बी जो है उसको हटा के A B divide by hundred ले लेना है सिर्फ। तो ए की वैल्यू कितनी है आपके पास, it is twenty percent, और ये इंक्रीज हो रही है तो प्लस में होगा, एंड बी की वैल्यू रिड्यूस हो रही है तो ये क्या होगा, माइनस ट्वेंटी, और डिवाइड में क्या लिखेंगे हम, हंड्रेड। ये जीरो ये जीरो खत्म, ये जीरो ये जीरो खत्म हो गया। तो आपके पास कितना बचा यहाँ पर टू टू जर फोर, लेकिन क्या आएगा माइनस फोर परसेंट। आपके पास मान लीजिए हंड्रेड परसेंट था टोटल, उसमें से कितना चला गया, फोर परसेंट चला गया, आपके पास कितना बचा नाइन्टी सिक्स परसेंट। इसका मतलब अभी प्रेजेंट कॉस्ट कितनी है, it is ninety six percent of this seventy five. Actual cost कितनी थी सेवेंटी फाइव, तो हम लिखेंगे नाइन्टी सिक्स परसेंट ऑफ सेवेंटी फाइव। तो नाइन्टी सिक्स परसेंट निकालेंगे तो नाइन्टी सिक्स डिवाइड बाय हंड्रेड करना पड़ेगा और मल्टीप्लाई बाय क्या करेंगे सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव, uh, वन जर, ये सेवेंटी, ट्वेंटी फाइव थ्री जर और यहाँ से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जर, यहाँ से फोर वन जर फोर, फोर टू जर एट, बाकी बचा वन और ट्वेंटी फोर जर, तो ट्वेंटी फोर इंटू थ्री करेंगे तो आपके पास रुपीज सेवेंटी टू आंसर होगा। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, ए इंटू बी का फार्मूला यूज किया, आपके पास परसेंटेज चेंज आया, परसेंटेज चेंज को हंड्रेड में से मैंने माइनस किया, आपके पास नाइन्टी सिक्स परसेंट बचा, नाइन्टी सिक्स परसेंट ऑफ टोटल मेरे पास पैसे कितने थे, जो, जो कॉस्ट ऑफ आर्टिकल थी विच वाज सेवेंटी फाइव, आपने नाइन्टी सिक्स डिवाइड बाई हंड्रेड किया, परसेंटेज का हंड्रेड आया, ऑफ का मल्टीप्लाई और सेवेंटी फाइव का सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री जर होता है सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जर होता है हंड्रेड, फोर ट्वेंटी फोर जर होता है नाइन्टी सिक्स, ट्वेंटी फोर इंटू थ्री करेंगे तो आपके पास सेवेंटी टू आंसर होगा। Thank you and have a nice day, keep watching our channel.